नमस्कार, आप सभी का स्वागत है bhagyam में। मैं हूं पंडित चंद्रशेखर शर्मा। दर्शकों, सबसे पहले हम समझते हैं आज के दिन के पंचांग को, जिससे हम आज के दिन के अच्छे बुरे समय को समझ सके, जान सके। आज दिनांक है 8 दिसंबर सन 2023, विक्रम संवत 2080 चल रहा है। माघ शीर्ष मास है, कृष्ण पक्ष है, हेमंत ऋतु है, तिथि आज की एकादशी है और आज का वार है शुक्रवार। आज के नक्षत्र की बात करें तो हस्त नक्षत्र सुबह आठ बज के चौवन मिनट तक है, आगे चित्रा नक्षत्र है। योग सौभाग्य है रात्रि बारह बज के तीन मिनट तक, आगे शोभन योग है और योग की दृष्टि से आज का दिन शुभ है, योग कारक है, इसका पूरा पूरा सदुपयोग करें। कोई बिजनेस डील करनी है, रिश्ते की बात चलानी है, खरीदारी करनी है तो आज का दिन बहुत सुंदर है। करण भव है शाम पाँच बज के छप्पन मिनट तक, आगे बालव करण रहेगा। सूर्योदय का समय दर्शकों सुबह सात बज के तीन मिनट का था और सूर्यास्त का समय शाम पाँच बज के तैंतीस मिनट का है। आज का राहु काल सुबह दस बज के तीस मिनट से बारह बजे के बीच रहेगा, इसे पूरी तरीके से टाल दीजिएगा। इसमें कोई शुभ कार्य नहीं करते हैं और लंबी यात्रा पे नहीं निकलना चाहिए। अभिजीत मुहूर्त आज ग्यारह बज के सत्तावन मिनट से दोपहर बारह बज के उनचालीस मिनट के बीच है। दिन में चार बार दुष्ट मुहूर्त भी रहेंगे, इन्हें ध्यान से समझिएगा और सूझबूझ से टाल दीजिएगा। ये है सुबह नौ बज के नौ मिनट, सुबह नौ बज के इक्यावन मिनट, दोपहर बारह बज के उनचालीस मिनट और एक बज के इक्कीस मिनट। आज का दिशाशूल दर्शकों पश्चिम दिशा में, तो पहली कोशिश तो यही रहेगी कि पश्चिम दिशा की यात्रा को टाल दें, लेकिन अगर जाना बहुत आवश्यक है, अनिवार्य यात्रा है तो परिहार करके निकले। परिहार इस प्रकार होगा कि पश्चिम की ओर मुख कीजिए, थोड़े से राई के दाने या जौ के दाने खाइए और पांच कदम पीछे चलिए। और जब ये सारी प्रक्रिया आप करें तो अपने हृदय में अपने इष्ट या भगवान श्री राम का ध्यान करें, उनसे प्रार्थना करें, फिर इस दिशा की यात्रा करें तो यात्रा मंगलमय रहेगी, सुरक्षित रहेगी, कार्य सिद्ध होगा। आज का शुभ समय दर्शकों, यानी आज के दिन का सदुपयोग करने का जो समय है वो है सुबह आठ बजे से लेकर सुबह दस बज के तीस मिनट का, फिर दोपहर बारह बज के तीस मिनट से दोपहर एक बज के तीस मिनट तक, फिर दोपहर बाद चार बज के तीस मिनट से शाम पाँच बज के तीस मिनट तक। ये तीनों कालखंड बाकी पूरे दिन की अपेक्षा ज़्यादा शुभ है, योग कारक है, तो अच्छे अच्छे एफर्ट्स करें, इसी दौरान करें ताकि सफलता के चांसेस ज़्यादा मिलें। आज की चंद्र राशि दर्शकों कन्या है, रात्रि नौ बज के तिरपन मिनट तक, आगे तुला राशि है, जिससे आज का दिन सभी बारह राशियों के लिए कुछ इस प्रकार रहने वाला है। सबसे पहले बात करते हैं मेष राशि की। मेष राशि वाले आज ननिहाल पक्ष से लाभ पाएंगे। वृष राशि वाले संतान संबंधित शुभ समाचार प्राप्त करेंगे। मिथुन राशि वाले घर में अशांति से रहेंगे परेशान आज। कर्क राशि वाले मित्र बंधुओं के साथ समय व्यतीत करेंगे। सिंह राशि वाले वाणी से उठाएंगे लाभ। कन्या राशि वाले भ्रमित रह सकते हैं और तुला राशि वाले अनावश्यक खर्चे से बचें। वृश्चिक राशि वाले व्यापार के विचार करेंगे आज और धनु राशि वाले नौकरी को लेकर हो सकते हैं डबल माइंडेड और मकर राशि वाले धार्मिक स्थान की करेंगे यात्रा। कुंभ राशि वाले स्वास्थ्य का रखें ध्यान और मीन राशि वाले पार्टनर से अनबन से रहेंगे आज परेशान। दर्शकों, आज की ज्ञान चर्चा में हम समझते हैं आज के दिन के महत्व और विशिष्टता को, जिससे इस दिन का सदुपयोग किया जा सके।
आज उत्पन्ना एकादशी यानी वितरणी एकादशी है, स्मार्त विचार से यानी स्मार्त मत से। चित्रा नक्षत्र है, कुमार योग है और राजयोग है। आज आप किसी भी शुभ कार्य की शुरुआत कर सकते हैं क्योंकि आज सौभाग्य योग भी है। नए कार्य का आरंभ, कोई वस्तु खरीदने का कार्य, रिश्ते की बात चलाना, पूजा पाठ शुरू करना, कोई शिक्षा संबंधित कार्य करना या किसी से खराब हुए संबंधों को फिर से सुधारने जैसे कार्य आज के दिन किए जा सकते हैं। आज के दिन के व्रत, उपवास और दान धर्म से बहुत ही महती पुण्य जागृत होते हैं और वर्ष भर में जाने अनजाने में जो दोष हमसे हो जाते हैं वो भी समाप्त हो जाते हैं। आज के दिन हनुमान जी को गुड़ चना का भोग लगाकर तुलसी दल अर्पित कर किष्किंधा कांड का पाठ आपके करियर को नई दिशा दे सकता है। तो वहीं आज भगवान विष्णु जी के मंदिर में वस्त्र, पुष्प, चंदन, माला इत्यादि अर्पित करके विष्णु सहस्त्र नाम का पाठ आपको अखंड लक्ष्मी की प्राप्ति भी करवा सकता है। तो दर्शकों, ये थी आज की ज्ञान चर्चा जिसमें हमने समझा आज के दिन के महत्व को। अब बात करते हैं उन विशिष्ट उपायों की जो आपको सभी प्रकार की समस्याओं से बाहर लाकर जीवन में सफल बना देते हैं, जिन्हें करके असफलता को आप बहुत पीछे छोड़ते हुए सफलता की ओर दृढ़ता से, तेज गति से अग्रसर होते हैं। सबसे पहले बात करते हैं उनकी जिनका जन्मदिन है। तो जिन जिन का जन्मदिन है, आज आप सब लोग सुबह दही और बर्फी मिलाकर पक्षियों के निमित्त किसी पार्क की दीवार पर रखें। साथ ही दोपहर एक बज के अट्ठारह मिनट से दो बज के पाँच मिनट के बीच में पाइनएप्पल के जूस से भगवान शिव जी का अभिषेक करें। सत्ताईस माला लघु मृत्युंजय ओम होम जुम सह का जाप करें। अपने घर पे तुलसी जी का एक नया गमला लगाएं और इसी प्रकार से रात्रि में निर्धन महिलाओं को अगर आज आप वस्त्र दान करते हैं तो आने वाला वर्ष बहुत ही सुख शांति सुकून से बीतेगा, इसमें कोई संदेह नहीं। ऐसे ही दर्शकों, जिन लोगों को आने वाले समय में किसी बड़े काम के लिए किसी से मिलना है या कोई डील फाइनल करनी है या कोई भी आने वाले दिनों में किसी नौकरी आदि के लिए आवेदन कर रहे हैं, साक्षात्कार पे जाने वाले हैं, तो वो आज एक छोटा सा काम कर लें। करना यह है कि सुबह दस बज के तीस मिनट से बारह बज के तीस मिनट के बीच में किसी वृद्ध महिला को भोजन करवाएं। उस भोजन में मीठा दही, मावे की बनी हुई मिठाई अवश्य रहें। इसके बाद में आप वापसी में किसी भी देवी मंदिर में जाएं, वहां चांदी के तार के छोटे-छोटे सात टुकड़े वहां अर्पित करें। अपनी मनोकामना भगवती को बोल दें, निश्चित रूप से आपको इसका लाभ होगा। जिस कार्य के लिए, जिस मनोकामना के लिए आप कर रहे हैं, उसमें आपको सफलता मिल जाएगी। इसी प्रकार से जिन लोगों को आर्थिक परेशानी से गुजरना पड़ रहा है वो आज एक छोटा सा काम करें। करना यह है, आठ लाल पुष्प घर में सात बज के तीस मिनट से सवा आठ बजे शाम को लाने हैं। उनका अष्टलक्ष्मी के रूप में पूजन करना है। बहुत अच्छा रहेगा। कमल के पुष्प मिल जाए, नहीं तो आप गुलाब के फूल ले सकते हैं। और ओम श्रीम श्रीय नमः, ओम श्रीम श्रीय नमः मंत्र जाप करते हुए प्रत्येक पुष्प का पूजन करें। थोड़े से चावल चढ़ाएं, कुमकुम चढ़ाएं, मिश्रित अर्पित करते जाएं और भगवती लक्ष्मी का ध्यान करें, उनसे प्रार्थना करें। इसके बाद बिना गिने आधा घंटा श्रीम बीज का मनी मन ध्यान लगाते हुए, यानी एकदम पूरी तरीके से कॉन्सेंट्रेट होकर जाप करना है वहीं बैठकर। फिर प्रसाद में जो मिश्री चढ़ाई थी वो सब आप अर्पण जो आपने की थी वो आप ग्रहण करेंगे।
बाकी सारी जो पूजन सामग्री है उसको एक लाल वस्त्र में बांधें, अपनी तिजोरी में, अलमारी में, जहां भी आप धन रखते हैं वहां थोड़ा सा स्वर्ण या चांदी, यानी रजत या सोने चांदी के साथ आप दोनों में से कोई भी धातु के साथ रख दें। भगवती कृपा होगी, अगले पंद्रह दिन में ही आपकी स्थिति सुधरने लगेगी, आपको प्रत्यक्ष अनुभव होगा, आप करके देखिए। ऐसे दर्शकों, आज आप हनुमान जी को घर का बना हुआ रोट, गुड़, उड़द की मिठाई और इत्र अर्पित कर हनुमान चालीसा के पाठ करें और 27 प्रदक्षिणा मंदिर की करें तो करियर में आ रही समस्याओं में निश्चित रूप से कमी आएगी, समस्याओं से आप बाहर आएंगे। इस प्रसाद में आज आप तुलसी दल अवश्य रखिएगा, जिससे आपको विशिष्ट लाभ हो। एकादशी के दिन हनुमान जी की असीम कृपा आपको प्राप्त होगी। तो ये थे आज के विशिष्ट उपाय जो आपको समस्याओं से ला रहे हैं बाहर और जीवन में बना रहे हैं सफल। अब बात करते हैं आपके सवालों की। आपके सवालों में आज हमारे पास जन्म पत्रिका आई है हमारे दर्शक संगीता जी की। दो जून सन उन्नीस सौ पचानवे का जन्म है, सुबह नौ बज के इकतीस मिनट, कोटपुतली। प्रश्न है, विवाह योग कब है? संगीता जी, आपका कर्क लग्न है, मिथुन राशि है, सप्तम भाव यानी विवाह भाव के अधिपति शनि अष्टम भाव में, जिस पर मंगल और राहु की पूर्ण दृष्टि है, तो ये बहुत बड़ा कारण है विवाह में विलंब होने का, अड़चने आने का। आप गुरु और चंद्रमा के जाप करवा लीजिए, नीम के वृक्ष लगाइए अपने हाथ से शनिवार के दिन, आपका फिर विवाह जो है वो मार्च से जून सन 2024 के बीच में तय हो जाएगा। आज की दूसरी पत्रिका आई है हमारी दर्शक पुष्पा जी की। उनतीस दिसंबर 1990 का जन्म है, दोपहर बाद तीन बज के सैंतीस मिनट, अलवर। स्वास्थ्य सही नहीं रहता है, उपाय बताइए। देखिए पुष्पा जी, आपका वृष लग्न है, वृष ही राशि है, चंद्रमा लग्न में है, लग्ने शुक्र अष्टम भाव में शत्रु राशि में सूर्य के साथ पीड़ित है, तो ऐसे में रोग प्रतिरोधक क्षमता बहुत कमजोर हो जाती है। अष्टमेश गुरु आपको परेशान कर रहे हैं क्योंकि बहुत प्रबल है आपकी जन्म पत्रिका में। आप शुक्र और बुध के साथ साथ गुना जप करवा लीजिए, गुरु से संबंधित दान नित्य किया कीजिए, जैसे चने की दाल और गुड़ गौ माता को खिलाना, और गले में एक अच्छा सा फायर ओपल पहन लीजिए। ये सब चीज़ें आप करेंगी, आपको आराम मिलने लगेगा, स्वास्थ्य सुधरने लगेगा। आज की तीसरी पत्रिका ये है हमारे दर्शक संदीप सिंह जी की, 24 मई 1988 का जन्म है, आठ बज के बावन मिनट रात्रि, झालावाड़। प्रश्न है, वैवाहिक जीवन तनावपूर्ण है, उपाय बताइए। देखिए संदीप जी, आपका धनु लग्न है, सिंह राशि है, सप्तम में बुध शुक्र की युति होने से और उस पर शनि की दृष्टि होने से सब कुछ सही होते हुए भी आपके वैवाहिक जीवन में तनाव बना रहता है, जिसका कारण होते हैं दूसरे लोग। अब वो दूसरे लोग आपके घर परिवार वाले भी हो सकते हैं, ससुराल वाले भी हो सकते हैं। तो ऐसे में आप दोनों पति पत्नी समझदारी से, बातचीत से अपने मसले सुलझाया करें और नित्य साथ में दोनों जने जाकर शिवालय में मीठा दही और इत्र शिवजी पर अर्पित करने की आदत बना लें, तो आपकी समस्याएं धीरे धीरे कम हो जाएंगी। तो ये थी आज की ज्योतिष मंत्रणा। दर्शकों, आप भी अपनी जन्म पत्रिका की डिटेल्स और प्रश्न दिए गए नंबर से व्हाट्सअप करके हमसे परामर्श ले सकते हैं, जिसका कि इसी कार्यक्रम के माध्यम से बहुत ही जल्दी उत्तर दे दिया जाता है।
तो दर्शकों, ये था आज का पंचांग, आज के विशिष्ट उपाय और ज्ञान चर्चा। मैं पंडित चंद्रशेखर शर्मा ये आशा करता हूँ कि बताए उपायों को सही विधि, सटीक समय और अटूट श्रद्धा के साथ करके आप पूरा पूरा लाभ उठाएंगे और जो ज्ञान चर्चा, जो सत्संग हमने किया, इसे अपने जीवन में उतारेंगे। धीरे धीरे आपका जीवन शिवमय, सत्यमय और आनंदमय होता जाएगा। मैं महादेव से प्रार्थना करता हूं कि जब आप हमारे बताए हुए उपाय करें तो आपके कष्टों का निवारण अवश्य हो और मनोकामना पूर्ति निश्चित रूप से हो। कार्यक्रम में बने रहने के लिए बहुत बहुत साधुवाद। भगवती आप सबका कल्याण करे। जय आदिशक्ति।